हेलो दोस्तो एक हाउस वाइप का पूरा टाइम घर, किचन और बच्चों को संभालने में ही चला जाता है और वो खुद के लिए टाइम नहीं निकाल पाती हैं तो आज मैं आपके लिए कुछ ऐसे ही यूजफुल किचन टिप्स लेके आई हूँ जिससे आप खुद के लिए टाइम भी निकाल पाएंगी और अगर आपके पास पुराने कपड़े हैं तो उसका रियूज भी मैं आपको बताऊंगी तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं उससे पहले आपसे एक रिक्वेश्ट है वीडियो पसंद आएगा तो लाइक करिएगा चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा यहाँ पर मैंने एक ब्लाउज लिया है फ्रेंट यह ब्लाउज पुराना हो चुका है फट भी गया है यह देखे मैं आपको दिखा रही हूँ यह देखे तो अब यह हमारे काम कर नहीं है तो हम इसे फेकने वाले थे तो मैंने सुचा इसको यूज करते हैं क्योंकि हम अपने कुछ कपड़ों को अगर यूज कर लें तो वो ज़्यादा अच्छा भी रहता है और हमारा थोड़ा सा काम भी बन जाता है तो यहाँ पर मैंने ब्लाउज को इस तरीके से ले लिया है अब हमें क्या करना है कि इसका जो हुक है पूरा बंद करना है यानि जो बटन है पूरा उपर से नीचे तक बंद कर देना है तो अगर आपके blouse में बटन है तो आप उसे भी सेम तरीके से बंद कर दे तो देखिए मैंने इसको बंद कर दिया है ये देखिए अब हमें लेना है सुई और धागा और सुई धागे से हमें इसमें सिलाई करनी है तो जो नीचे वाला भागे नहीं ये वाला बस यहीं से हमें इसको सिल लेना है तो बहुत बारिक नहीं सिलने की जरूरत है फ्रेंट बस लंबा लंबा सा इस तरीके से सिलाई कर दे इसमें आप चाहे तो मसीन पर भी सिलाई कर सकती हैं मगर मसीन हर किसी के पास नहीं रता है तो हाथ से भी इस तरीके से सिल सकती है तो फ्रेंड वीडियो देखने की बात कैसा लगा मुझे कमेंट करके जरूर बताईएगा और साथ में ये भी बताईएगा कि आप मेरे वीडियो को कहां से देख रही है मुझे खुशी होगी तो मैं इसे पूरा इस तरीके से सिल लेती हूँ बहुत ये बढ़ियां और्गनाइजर बनने वाला है फ्रेंड इसे आप अपने अलमीरा में या फिर कहीं पर भी यूज़ कर सकती है तो देखिए मैंने इसको पूरा सिल लिया है अब मैं सुई को धागे में से निकाल लेती हूँ तो यहाँ पर गाठ लगा कर इसे निकाल लेंगे और ये लिजिए तो ये कुछ इस तरीके से पॉकेट बन कर तयार हो गया है इसे बनाने के बाद आपका बहुत सारा पैसा भी बचेगा तो अब हम लेंगे हैंगर हमें इसको हैंगर में लगाना है तो बस इस तरीके से हैंगर को इसके अंदर डाल देंगे अगर आपको हैंगर में इसे फिक्स करना है तो अलमीदा का जो उपर उला रोड रहता है न उसमें इसे लगा देना है अब इसे आपको कैसे यूज करना है वो आपकी च्वाइस है आप चाहे तो अपने इसमें छोटे छोटे पर्स रख सकती है या फिर चस्मा है या फिर बच्चों का बड़ो का बेल्ट रहता है उसे जब भी आप इसके अंदर रख सकती है इससे उन सब चीजों को रखने का एक सेपरेट जगह भी बन जाएगा और आपका अलमीदा भी बढ़ियां से और्गनाइज रहेगा बीना एक रुपया खर्च किये तो इससे आपका पैसा भी बचेगा अगर आप इस तरीके का और् पाटी में जाना रहता है तो हम जब साड़ी पहनने के लिए लेते हैं तो साड़ी के साथ ब्लाउज मिलता ही नहीं है और हम क्या करते हैं दो चार बार ढूंडने के बाद फिर सोचते हैं टाइम वेस्ट हो रहा है फटा फट से दूसरी साड़ी ले लेते हैं जिसका ब्ला से मिल जाएगा और आप अपने फेवरेट शाड़ी को पहन का पार्टी में जा सकती हैं तो ब्लाउज को आप पहले इस तरीके से इसके हुक को बंद कर लें एक साइट को उठाकर दूसरे साइट पर इस तरीके से रख दें फिर जो गले वाला हिस्सा है ने सेंटर वाला उसे हमें ऐसे अंदर की साइट फोल्ड करना है अगर ब्लाउज में डोरी लगा है तो डोरी को उठाकर इस तरीके से ब्लाउज के सेंटर में डग दें और ब्लाउज का जो बाह है उसे भी अंदर की साइट फोल्ड कर लें तो ये कुछ इस तरीके से फोल्ड हो जाएगा अब नीचे की साइट को सेंडर में ले आकर ऐसे फोल्ड करेंगे, उपर की साइट को उठाएंगे और नीचे की साइट वाले में एक छोटा सा पॉकेट बन जाएगा, तो आप इस पॉकेट में उपर वाले साइट को डाल दीजिए, इससे आपका ब्लाउज बहुत ही अच्छे से और्गनाईज हो जाएगा और आप जहां भी रखेंगी आपको ब्लाउज दीख भी जाएगा और खास बात यह है फ्रेंड कि इससे आपका अलमीदा भी और्गनाईज रहेगा फ्रेंड हम कपड़ों को अगर बेवस्थित रखते हैं तो कम जगह में ज़्यादा कपड़े आते हैं कहीं घूमने जाते हैं तो अकसर ऐसा होता है कि बैग में पूरे कपड़े आते ही नहीं है क्योंकि उसको हम कुछ इस तरीके से फोल्ड करते हैं इसके लिए तो कपड़े अच्छे से आ जाएं उसके लिए आप जो jeans वगरा रहता है उसे इस तरीके से फोल्ड करें फिर नीचे से जब इस तरीके से थोड़ा सा बच जाएगा न तो आप एक पैर को उठा कर साइड में रखें और फिर नीचे तक इसे इस तरीके से फोल्ड करते हुए चले जाएं जब end में आ जाएं तो फिर उठा लें और जो हमने side में रखा था न एक पैर के pen को उसे आपको इस तरीके से करना है और दूसरे side में ले आकर ऐसे डाल देना है ये दिखिए ऐसे कई सारा layer रहेगा आपको जिसमें चाहे उसमें डाल दे अच्छे से और ये दिखिए मुठी बर जगह में भी ये pen आ जाएगा तो अगर कहीं बाहर जा रहे हैं और कम जगह में जादे कपड़े बिठाने हैं तो ये तरीका जरूर ट्राई करें medicine तो सबके घर में यूज होता है और इसमें से दवा को निकाल कर हम खा लेते हैं और इसका जो खाली रैपर रहता है इसे हम फेक देते हैं बेकार समझकर अगर आपके घर में भी इस तरीके का कोई medicine का रैपर है जो hard है तो आप इसे नहीं फेकें जो हमारा nail cutter रहता है friend हम इ करें जो medicine का rapper रहता है उसे इस तरीके से cut करें nail cutter के through जैसे हम nail काटते हैं बस वैसे ही काटें इससे इसका जो धार है वापस से तेज हो जाएगा और यह नए जैसे हो जाएगा यानि एकदम perfect काम करने लगेगा तो यह बेकार का जो rapper है यह हमारे इस काम में भी आ सकता है और बस यही नहीं अगर आपका कैची भी खराब हो गया है तो आप कैची से भी इसे छोटे छोटे टुकडे में काट लें इससे कैची का भी धार तेज हो जाता है friend आप आजमा के देखिएगा आपको यह useful लगेगा और एक रुप्या भी नहीं खर्च करना पड़ेगा और यह खराब हो जाते हैं और बहुत ज़्यादा खीच जाता है तो हम इस सौक्स को फेक देते हैं और हमें लगता है कि यह अभी काम का नहीं है तो अगर आपके घर में भी इस तरीके का कोई सौक्स है यानि मोजा पुरा ना जिसका रबबर खराब हो चुका है या फिर थोड इसे अपने वास बेसिंग में यूज कर लें जो हमारा वास बेसिंग रहता है इसे फैमिली मिंबर में हर कोई यूज करता है और इसे साफ करने का काम घर के लेडिस का ही रहता है ज्यादा तो वही साफ करती है तो डाइरेट इसे हाथ से साफ करने में गंदा लगता है घिन कारेट वस्बेसिंग को हाथ से धोना नहीं पड़ेगा तच नहीं करना पड़ेगा और दूसरा यह कि आपको कोई भी स्क्रबर की जरुरत नहीं पड़ेगी तो आप वस्बेसिंग धोने के लिए अगर डिटरजन का यूज करती हैं तो थोड़ा सा डिटरजन डाल कर पानी जाल कर इस तरीके से रब कर लें अगर आप साबुन का यूज करती हैं तो साबुन का भी यूज कर सकती हैं सेम तरीके से तो बस इस तरीके से आप हाथ को घुमा दिजिए इतने में यह बहुत ही अच्छे से क्लीन हो जाएगा जो भी दाग धबा रहेगा सब निकल आपको गंदा भी नहीं लगेगा घिन भी नहीं आएगा और आपका काम भी हो जाएगा तो देखिए मैंने इसको अच्छे से क्लीन कर लिया है और मैं रोज इसी तरीके सी साफ करती हूँ तो इससे हमारा वस विशिंग भी एकदम अच्छे से चमकता रहता है अब जब धोले उसके बाद आप सौक्स को निकाल कर अच्छे से धोले और देखिए हाथ जो है एकदम साफ है तो लाश्ट में थोड़ा सा हैंड वस या साबुल लेकर हाथ को धोले तो हाथ तो एकदम अच्छे से साफ रहे गई और आपको इस मोजे को फेकना नहीं है अब इसे धूप मे डाल देंगे ताकि यह अच्छे से सूख जाए और दूसरे दिन फिर से यूज करें तो इससे इसका यूज भी हो जाएगा और हमारा काम भी आसान हो जाएगा तो फ्रेंड वीडियो कैसा लगा जरूर बताईएगा अच्छा लगा है तो लाइक करिएगा चैनल को सब्सक् करके बेल आइकन को क्लिक करिएगा दोस्तों के साथ जरूर शेयर करिएगा